So what's up guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग कुछ इस टाइप का इफेक्ट क्रिएट करने वाले हैं adobe after effects के अंदर। सो बेसिकली मैंने इस इफेक्ट को देखा था benn tk की वीडियोस में। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड जो भी फुटेज का मैं यूज़ कर रहा हूँ उन सभी का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं for practice purpose. So video को शुरू करते हैं। सो मैंने यहाँ पे फुटेज को इंपोर्ट कर लिया है। सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, अपनी यहाँ पे कर रहा हूँ फुटेज को drag and drop so that यहाँ पे एक न्यू कॉम्पोजिशन क्रिएट हो जाएगा as per the video. So video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ समझाना चाहता हूँ, वो क्या है समझते हैं इसको यहाँ पे। सो मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है माया और मैंने यहाँ पे एक थ्री डी मॉडल यहाँ पे क्रिएट किया है कुछ इस टाइप से। सो यहाँ पे ये बेसिक सा मॉडल है और यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, अगर मैं यहाँ पे वीडियो को प्ले करता हूँ कुछ इस टाइप से, so now we can see यहाँ पे कुछ डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे you know इसके पार्ट यहाँ पे एनिमेट होके आ रहे हैं इस डोर के, ठीक है। सो इसके बाद मैं वापस यहाँ पे आता हूँ। सो कहने का मतलब यहाँ पे ये है, जिस भी पार्ट को आपको एनिमेट करना है वो पार्ट सेपरेट आपको क्रिएट करना होगा, ठीक है, वो मॉडल के साथ अटैच नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पे इस वाले पार्ट को यहाँ पे you know animate करना है, सो यहाँ पे ये वाला पार्ट अलग से यहाँ पे सेपरेट होगा और मुझे यहाँ पे ये वाला पार्ट एनिमेट करना है, सो यहाँ पे ये वाला पार्ट सेपरेट होगा, ठीक है। किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर आप कोई भी थ्री डी मॉडल क्रिएट कर रहे हैं, सो फंडामेंटल यहाँ पे सेम रहेंगे। इट मीन्स ऑब्जेक्ट सेपरेट आपको क्रिएट करना होगा अगर आपको उसे एनिमेट करना है, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे मैंने कुछ नाइन यहाँ पे इसके पार्ट्स बनाए हैं, आपको क्या करना है, सिंपली इन सभी को यहाँ पे करना है सिलेक्ट, देन प्रेस करना है control G, control G for group. बाकी सारे थ्री डी सॉफ्टवेयर में सेम है, बस यहाँ पे you know थोड़ा बहुत हो सकता है उसकी कीज डिफरेंट हो, ठीक है। और इसके बाद क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे जाएंगे फाइल और यहाँ पे इसे कर देंगे हम एक्सपोर्ट सिलेक्शन और इसको यहाँ पे ओबीजे में एक्सपोर्ट कर लेंगे। मैं आपको यहाँ पे सारी फाइल्स प्रोवाइड कर दूंगा जो भी मैं यहाँ पे थ्री डी मॉडल यूज़ कर रहा हूँ, बट नॉलेज के लिए ये इंपॉर्टेंट था आपको बताना, ठीक है। सो यहाँ पे हम आ चुके हैं वापस After Effects के अंदर और मैं सिंपली यहाँ पे जा रहा हूँ विंडोज़ में और यहाँ पे आपको मिलता है ट्रैकर और यहाँ से हम इसे ऑन कर लेते हैं। अब गाइस मैं क्या करने वाला हूँ, मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ ट्रैक कैमरा के ऊपर। सो इससे क्या होगा ना, हमारी फुटेज यहाँ पे ट्रैक होना शुरू हो जाएगी और इसकी हेल्प से हम लोग क्या करेंगे, थ्री डी मॉडल को इस ग्राउंड के ऊपर प्लेस करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हमारी फुटेज ट्रैक हो चुकी है। सो अब मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स को यहाँ पे कर रहा हूँ सिलेक्ट कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे करेंगे राइट क्लिक, देन यहाँ पे क्लिक करेंगे क्रिएट सॉलिड एंड कैमरा और इसके बाद हमें यहाँ पे एक प्लेन देखने को मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पे इसको रोटेट भी कर सकते हैं, बट अभी हमें यहाँ पे इसकी नीड नहीं है। मैं यहाँ पे इसके आइज को क्लोज कर रहा हूँ, एक बार मैं इसे सेव कर लेता हूँ। सो इतना करने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे करेंगे राइट क्लिक न्यू सॉलिड और यहाँ पे जस्ट मैं टाइप कर रहा हूँ element 3D और यहाँ पे जो भी इसका कलर है मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ ब्लैक।
और इसके बाद सिंपली यहाँ पे गए इफेक्ट और यहाँ पे क्लिक करना है आपको वीडियो को पायलट और यहाँ पे क्लिक करेंगे एलिमेंट के ऊपर। सो बेसिकली मैंने यहाँ पे एक प्लगइन को इंस्टॉल कर रखा है वीडियो को पायलट की, आप भी यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, बट यहाँ पे प्लगइन पेड है। और मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ सीन सेटअप के ऊपर। सो बेसिकली हम लोग यहाँ पे थ्री डी मॉडल को इंपोर्ट करने वाले हैं। सो मैं यहाँ पे गया इंपोर्ट और यहाँ पे मैं जस्ट ओपन कर रहा हूँ अपना थ्री डी मॉडल जो अभी हमने सेव किया था थ्री डी सॉफ्टवेयर से। देन ओके प्रेस करेंगे और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से और मैं यहाँ पे जस्ट ई प्रेस कर रहा हूँ, ई फोर रोटेट। आप इसे यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। एंड देन इसको मैं यहाँ पे कर रहा हूँ रोटेट अराउंड 360, ठीक है। और यहाँ पे जाते हैं, इसका करेंगे हम इसे बॉटम और यहाँ पे जस्ट मैं इसको थोड़ा सा स्केल कर लेता हूँ कुछ you know इस टाइप से, ठीक है। सो अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे सिंपली यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ को ओपन कर रहा हूँ। सो जितने भी हमने पार्ट सेपरेटली क्रिएट किए थे थ्री डी सॉफ्टवेयर के अंदर, वो सारे पार्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब इसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे आपको मिलता है मैश व्यू। अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं सो जो भी नाम मैंने थ्री डी सॉफ्टवेयर के अंदर रखा था वो नाम हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं टेक्सचरिंग इस मॉडल के ऊपर, जो कि मैंने ऑलरेडी मैंने क्रिएट कर रखे हैं टेक्सचर। सो हम यहाँ पे इसे इंपोर्ट करेंगे। सो यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट वाला है उसे आप छोड़ देना और यहाँ पे जाते हैं राइट मिडल पार्ट, इसके यहाँ पे ओपन करते हैं मटेरियल, देन क्लिक करेंगे यहाँ पे और सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करो डिफ्यूज़ के ऊपर और यहाँ पे क्लिक करो लोड टेक्सचर। और बेसिकली आपको यहाँ पे नाम देखना है कि ये नाम कौन सा है। सो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं राइट मिडल पार्ट टू। सो यहाँ पे आपको देखना होगा राइट मिडल टेक्सचर और यहाँ से आप इसे कर दो सिंपली ओपन, देन ओके. और यहाँ पे जाओ इसके नॉर्मल मैप के ऊपर, अगेन सेम प्रोसेस करना है आपको और यहाँ से अप्लाई कर दो normal map, that's it. So कुछ इस टाइप से हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा और हम लोग यहाँ पे इसका ड्राफ्ट टेक्सचर यहाँ पे you know click कर सकते हैं। सो हमें यहाँ पे इसकी क्वालिटी और यहाँ पे अच्छी देखने को मिलेगी। ऐसे मैं क्या करने वाला हूँ, अगेन मैं यहाँ पे गया लेफ्ट मेन गेट में और यहाँ पे इसका ओपन करता हूँ मटेरियल और यहाँ पे जाते हैं अगेन डिफ्यूज़ में और यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखते हैं इसका ये कौन सा वाला है, लेफ्ट मेन वाला, लेफ्ट मेन गेट, इसे ओपन करते हैं। यहाँ से अप्लाई करते हैं अपना टेक्सचर, देन ओके और यहाँ पे क्लिक करते हैं नॉर्मल मैप के ऊपर और सिंपली यहाँ से अप्लाई कर लेते हैं नॉर्मल मैप।
ठीक है। सो यहाँ पे और भी मैप्स है, आप लोग इसको भी यूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सो मैं यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ सो दैट मैं यहाँ पे सारे टेक्सचर को अप्लाई कर दूँ, ठीक है। सो बेसिकली आपको यहाँ पे नेमिंग के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे चीज़ें सेट करनी है। सो गाइज यहाँ पे टेक्सचरिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद मैं सिंपली यहाँ पे गया क्रिएट में और यहाँ पे क्लिक करेंगे प्लेन के ऊपर। अगर आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पे you know इसकी शेडो बनानी है, सो यहाँ पे आपको काफ़ी हेल्प होने वाली है इस प्लेन के थ्रू। और मैं यहाँ पे आर प्रेस करूँगा और यहाँ पे थोड़ा सा इसे स्केल कर लेते हैं। देन इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसे यहाँ पे मैं हल्का सा ऊपर यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ मैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसका ओपन कर रहा हूँ मटेरियल और सिंपली यहाँ पे जाते हैं एडवांस में और यहाँ पे इसे आप मैट शेडो ऑफ कर दो सो दैट यहाँ पे ये प्लेन विजिबल ना हो। अब मैं क्या करने वाला हूँ, जैसे मान लो मुझे यहाँ पे इस पार्ट को एनिमेट करना है, इस गेट के पार्ट को। सो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल के साथ इसके ऊपर करूँगा left mouse button click so that यहाँ पे ये वाला पार्ट सेलेक्ट हो जाएगा। और या तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करो यहाँ पे और यहाँ पे इसे सेट कर दो चैनल वन के अंदर, ठीक है। सो बेसिकली मैं यहाँ पे इसे शिफ्ट कर रहा हूँ ऑक्स चैनल वन के अंदर। आप यहाँ पे इसको यहाँ से भी कर सकते हैं, बेसिकली ऑक्स चैनल वन। अब मैं यहाँ पे इसे ऐसा क्यों कर रहा हूँ, बिकॉज मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मैं इस वाले पार्ट को एक अलग प्रॉपर्टीज़ के थ्रू एनिमेट करूँ, ठीक है। अब मैंने क्या किया, अगेन कंट्रोल के साथ इसके ऊपर क्लिक किया इस वाले पार्ट के ऊपर और यहाँ पे राइट क्लिक किया, देन ऑक्स चैनल वन और यहाँ पे इसे करते हैं हम चैनल टू। सो बेसिकली मैं यहाँ पे इसको चैनल वन के थ्रू एनिमेट करने वाला हूँ और इसको मैं यहाँ पे करूँगा एनिमेट चैनल टू के। अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ नीचे गया और मैंने अगेन यहाँ पे क्लिक किया कंट्रोल के साथ लेफ्ट माउस बटन और अगेन राइट क्लिक और यहाँ पे इसे कर दिया चैनल थ्री। सो बेसिकली अगर आपको जिस भी पार्ट को एनिमेट करना है मैनुअली, सो आपको उस पार्ट को एक डिफरेंट चैनल में रखना होगा, ठीक है। कंट्रोल के साथ ऑल्ट लेफ्ट माउस बटन और यहाँ पे इसे कर देते हैं हम लोग चैनल फोर और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ क्लिक, इसे कर देते हैं channel five, again click channel six, again click channel seven, again click channel eight, again click channel nine. इसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली प्रेस करना है ओके के ऊपर। अब इतना करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली यहाँ पे क्या ग्रुप वन के अंदर और यहाँ पे मैं एक क्रिएट कर रहा हूँ एक न्यू नल ऑब्जेक्ट और यहाँ पे मैं जस्ट प्रेस कर रहा हूँ पी, पी फॉर पोजीशन और यहाँ से करते हैं कॉपी कंट्रोल सी से और इसके ऊपर कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। सो दैट हमारे यहाँ पे सॉलिड यहाँ पे आ जाए और यहाँ पे एस प्रेस करेंगे, एस फॉर स्केल और यहाँ पे इसे कर दो स्केल कुछ इस टाइप से।
ठीक है ना। और यहाँ पे आप इसे करो रोटेट, सो आर प्रेस करते हैं और यहाँ पे हम लोग इसको सिंपली यहाँ पे रोटेट कर लेते हैं कुछ इस टाइप से। अगर आप लोग यहाँ पे चाहते हैं आपको इसे थोड़ा बहुत मूव करना है, सो आप सिंपली थोड़ा बहुत इसे पीछे भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसे स्केल कर लेता हूँ, समथिंग लाइक दिस। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे ऐड करी एक लाइट। सो राइट क्लिक करेंगे, न्यू लाइट, और यहाँ पे मैं ले रहा हूँ अभी एक एम्बिएंट लाइट, कलर ठीक है, और ओके प्रेस कर देते हैं, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैं वापस गया element 3d के अंदर और यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ some ambient occlusion. So render setting में जाते हैं, एम्बिएंट ऑक्लूजन ऑन कर लेते हैं यहाँ से। सो आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। मैं अभी यहाँ पे इसे कर रहा हूँ रे ट्रेस्ड, ठीक है, और आप लोग यहाँ पे इसकी इंटेंसिटी अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। अब मैं यहाँ पे जा रहा हूँ ऊपर। सो अब बेसिकली हम लोग बात करने वाले मेन पार्ट की, विच इज़ सो इम्पॉर्टेंट। अब देखो मैं यहाँ पे गया ग्रुप वन के अंदर। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी जो हमारे यहाँ पे मॉडल है वो ग्रुप वन के अंदर है। नाउ सी ग्रुप वन के अंदर, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पे जाना है ऑक्स चैनल्स के अंदर। इससे पहले हम लोग यहाँ पे जाएंगे ऊपर पार्टिकल्स लुक के ऊपर, और यहाँ से हम लोग ऑन करेंगे मल्टी ऑब्जेक्ट। सो यहाँ से हम लोग ऑन करेंगे मल्टी ऑब्जेक्ट। ऐसा क्यों? बिकॉज अगर आप लोग यहाँ पे मल्टी ऑब्जेक्ट ऑन नहीं करते हो सो आप लोग यहाँ पे इसको प्रॉपरली यूज़ नहीं कर पाओगे ऑक्स चैनल को, ठीक है। अब देखो गाइस, हमने क्या किया था, डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स में हमने डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट को रखा है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ चैनल वन में और यहाँ पे इसे मूव करता हूँ, so now we can see हम लोग यहाँ पे सिर्फ इसके ये वाले पार्ट को यहाँ पे मूव कर पा रहे हैं, राइट। अब मैंने क्या किया, अब हम लोग यहाँ पे ऐड करने वाले हैं सम की फ्रेम्स। सो मैं कुछ फ्रेम यहाँ पे गया, जैसे मान लो यहाँ पे जाते हैं और थोड़ा सा मैं यहाँ पे ऐसे कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से जूम। अब मैंने यहाँ पे आके क्या किया, मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि जो ये ऑब्जेक्ट है ये ऊपर से आए। सो मैंने यहाँ पे एक की फ्रेम लगा दिया इस वाले ऑप्शन में कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे मैं कुछ फ्रेम बैक गया और मैंने यहाँ पे इसे ऊपर की साइड यहाँ पे यू नो शिफ्ट कर दिया, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। एंड अगर मैं यहाँ पे यू प्रेस करता हूँ तो मुझे यहाँ पे कुछ इस टाइप से की फ्रेम्स देखने को मिलेगी। और इसके बाद जैसे मैं यहाँ पे आया और मैं एक फ्रेम आगे जाता हूँ with the help of page down, और मैंने यहाँ पे इसकी वैल्यू कर दी अराउंड कुछ यू नो ऊपर, ठीक है। और वापस से मैं एक फ्रेम आगे गया, एक से दो फ्रेम, और मैंने यहाँ पे इसे वापस से कर दिया ज़ीरो, और आपको यहाँ पे कुछ यू नो इस टाइप से ये देखने को मिलेगा। और आप लोग यहाँ पे सारे की फ्रेम्स को करो सिलेक्ट और प्रेस करो F nine for easy ease, otherwise यहाँ पे राइट क्लिक करो, key frame assistant and then easy ease, ठीक है। सो हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से एनिमेशन देखने को मिलेगी। आप लोग यहाँ पे इसको आ, थोड़ा आगे पीछे कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि जो ये पार्ट है इसका, ये थोड़ा सा ना इस साइड से आए, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने एक की फ्रेम को यहाँ पे ऐड कर दिया और वापस मैं यहाँ पे गया और थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसको you know इस साइड से चाह रहा हूँ, something like this, and then U press करते हैं और इन दोनों को यहाँ पे करते हैं select, F nine for easy ease, और थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसको you know कुछ इस टाइप से, नाउ सी, ठीक है। गाइस एनिमेशन के ऊपर आप और भी टाइम दे सकते हैं, बिकॉज अगर मैं यहाँ पे प्रॉपर टाइम दूंगा एनिमेशन के ऊपर तो बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी। सो बेसिकली मुझे आपको यहाँ पे फंडामेंटल्स बताने थे कि चीज़ें कैसे काम करती हैं। अब इसके बाद क्या किया मैंने, इसका हमारे यहाँ पे काम फिनिश हो चुका है और लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ऐड करेंगे सम मोशन ब्लर वीडियो के एंड में। अब मैं यहाँ पे चाह रहा हूँ कि मुझे यहाँ पे इस वाले पार्ट को मूव करना है। सो मैं यहाँ पे सिंपली गया चैनल टू के अंदर और मुझे इसे यहाँ पे पीछे शिफ्ट करना है। सो नाउ मैं यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से चेंज कर सकता हूँ। सो मैंने यहाँ पे एक की लगाई और मैं यहाँ पे इसे यू प्रेस कर रहा हूँ सो दैट हम लोग यहाँ पे सारी की फ्रेम्स को देख पाएँ। और यहाँ पे मैं इसे शिफ्ट कर रहा हूँ पीछे की ओर, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे चाह रहा हूँ कि यहाँ पे थोड़ा स्केल होते हुए आए। सो यहाँ पे मैंने आगे गया वापस और यहाँ पे मैंने स्केल में की लगा दी और इसके ऊपर मैं वापस से यहाँ पे इसे कर रहा हूँ ज़ीरो, ठीक है। So now we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से you know देखने को मिलेगा। अगेन मैं यहाँ पे सारे की फ्रेम्स को कर रहा हूँ सिलेक्ट, प्रेस कर रहा हूँ F nine for easy ease, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आप यहाँ पे चाहते हो कि आपको थोड़ा सा इसे साइड में भी रखना है, you know कुछ इस टाइप से, सो क्या करेंगे, यहाँ पे एक की लगाओ और हल्का सा यहाँ पे जाओ और थोड़ा सा यहाँ पे इसको you know इस साइड से रख लो। So now we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। सारे की फ्रेम्स को यहाँ पे करो select, F nine for easy ease. अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, एनिमेशन आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर सकते हो, जैसा कि यहाँ पे बेंटिके ने अपने अकॉर्डिंग कर रखी है। जैसा भी आपको अच्छा लगता है आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एनिमेशन डाल सकते हो। अब इसके बाद यहाँ पे मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मुझे इस वाले पार्ट को एनिमेट करना है। एंड वन मोर थिंग, मैं वापस जाता हूँ यहाँ पे सीन सेटअप के अंदर और यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ कंट्रोल के साथ इसके ऊपर। अब गाइस एक बार ध्यान रखना, मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मुझे इस वाले डोर को ओपन करना है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे अभी ई प्रेस करता हूँ, ई फॉर रोटेशन यहाँ पे, और अगर मैं यहाँ पे इसे रोटेट करता हूँ सो यहाँ पे कुछ इस टाइप से रोटेट हो रहा है, which is totally wrong. So क्या करेंगे इसको ठीक करने के लिए, इसका एंकर पॉइंट हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे कोने में। सो यहाँ पे जाते हैं इसके एंकर पॉइंट में और यहाँ पे हल्का सा लेके जाके इसे यहाँ पे शिफ्ट कर लेते हैं।
ठीक है। ऐसे ही हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके ऊपर कंट्रोल के साथ लेफ्ट माउस बटन और इसका एंकर पॉइंट हम लोग यहाँ पे you know set कर लेते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे ई प्रेस करता हूँ और यहाँ पे इसको मूव करता हूँ सो डोर यहाँ से ओपन होगा, ठीक है। अब जैसे मान लो मुझे यहाँ पे इस वाले पार्ट को मूव करना है, सो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ इसके ऊपर कंट्रोल के साथ लेफ्ट माउस बटन, और अगर मैं अभी यहाँ पे ई प्रेस करता हूँ सो यहाँ पे कुछ इस टाइप से रोटेट हो रहा है। बट मैं यहाँ पे चाह रहा हूँ कि इसकी एनिमेशन नीचे से शुरू हो, मतलब जो भी इसका रोटेशन है वो इसके नीचे वाले पार्ट से शुरू हो। सो मैंने क्या किया, वापस यहाँ पे जाते हैं एंकर पॉइंट में और इसको नीचे की तरफ यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। And if I press E so now we can move this from here. ऐसे आप यहाँ पे इसके multiple you know anchor point अपने एनिमेशन के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। वापस से मैं ओके प्रेस कर रहा हूँ। अब मैंने क्या किया, अब मैं यहाँ पे एनिमेट करने वाला हूँ चैनल नंबर थ्री को, और इसके बाद जैसे मान लो यहाँ पे आते हैं कुछ फ्रेम आगे जाते हैं। अब टाइमिंग भी आप लोग अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे you know मैं यहाँ पे एक की लगा रहा हूँ और मैं कुछ फ्रेम बैक गया और मैंने यहाँ पे सिंपली इसको you know side यहाँ पे रख लिया, something like this. You press करते हैं एक बार दोबारा से और इसके बाद यहाँ पे हमें कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। और मैं यहाँ पे चाहता हूँ थोड़ा यहाँ पे ऊपर से आए, सो इसको हम यहाँ पे इस वाले एक्सिस में मूव करने वाले हैं। यहाँ पे की लगाते हैं एक और कुछ फ्रेम आगे जाते हैं और इसको you know कुछ इस टाइप से रख लेते हैं नाउ सी, ठीक है। सो अगर आपको यहाँ पे इसे रोटेट करना है, सिंपली जाएंगे यहाँ पे इसकी रोटेशन में और जिस भी एक्सिस में आपको इसे रोटेट करना है सो आप यहाँ पे जाके इसे रोटेट कर सकते हैं, ठीक है, कुछ इस टाइप से। सो मैं यहाँ पे जस्ट एक की लगा रहा हूँ इसके रोटेशन के ऊपर। यहाँ पे वापस जाते हैं कुछ फ्रेम पीछे और यहाँ पे इसे मैं कर रहा हूँ around around ninety degree. So now we have something like this. और अगर मैं यहाँ पे इसे यू प्रेस करता हूँ so now we can see all the key frames. Again करेंगे press F nine for easy ease. So guys अब मैं यहाँ पे सारे यहाँ पे इसके ऑब्जेक्ट को मूव करने वाला हूँ सेम टेक्निक से, और इसके बाद हम लोग यहाँ पे एनिमेट करने वाले हैं इसके बाकी सारे ऑप्शंस को। सो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ सिंपली चैनल नंबर फोर के अंदर और यहाँ पे हम लोग इसे एनिमेट करने वाले हैं। सो गाइज मैं यहाँ पे वीडियो को थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ और आप लोग यहाँ पे समझ ही चुके हैं चीज़ें कैसे काम करेगी, ठीक है।
पे मैंने सो गाइज यहाँ पे मैंने बेसिक एनिमेशन ऐड कर दी है। अब इसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे सिंपली गया रेंडर सेटिंग के अंदर और यहाँ पे आपको मिलता है मोशन ब्लर और यहाँ से मैं इसे कर रहा हूँ ऑन। सो हमें यहाँ पे you know कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। और आप लोग यहाँ पे इसके जो भी सैम्पल्स हैं या फिर शटर एंगल है, आप इसे अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ आपको देखने को मिलेगी, आप लोग यहाँ पे इसको चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। बट हम लोग यहाँ पे बात करेंगे वीडियो के मेन पार्ट की। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ एक new solid. So right click करेंगे, न्यू सॉलिड, और यहाँ पे जस्ट मैं ले रहा हूँ कलर वाइट और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ कन्वर्ट थ्री डी में। सो कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे जस्ट मैं कर रहा हूँ पी पी फॉर पोजीशन और यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ पी पी फॉर पोजीशन, यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे कर रहा हूँ पेस्ट, ठीक है। सो that जो भी यहाँ पे इसकी पोजीशन है वो सेम प्लेस पे आ जाए। और यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ एस, एस फॉर स्केल, और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ स्केल कुछ इस टाइप से, ठीक है। और इसे ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे करी इसकी आइज़ को क्लोज, कुछ फ्रेम में यहाँ पे गया और मैं यहाँ पे एक ड्रॉ करने वाला हूँ मास्क। सो यहाँ पे क्लिक करेंगे पेन टूल के ऊपर, बट मेक श्योर यहाँ पे ये लेयर सेलेक्ट होनी चाहिए। और यहाँ पे हम लोग एक मास्क यहाँ पे ड्रॉ करेंगे कुछ इस टाइप से, ठीक है ना, समथिंग लाइक दिस। और यहाँ पे इसके आइज़ को कर दो ओपन, ठीक है। एक बार मैं यहाँ पे इसके आइज़ को क्लोज कर रहा हूँ। अब इससे पहले मैं यहाँ पे इस डोर को ओपन करने वाला हूँ। सो मैं उसके लिए क्या करूँगा, वापस गया element 3D लेयर के ऊपर और यहाँ पे ये वाला पार्ट है चैनल नंबर वन के ऊपर। सो यहाँ पे जाते हैं रोटेशन में। सो यहाँ पे मैं इसे करने वाला हूँ रोटेट। सो मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ एक की कुछ इस टाइप से और कुछ फ्रेम आगे जाते हैं और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ 90 डिग्री। सो यहाँ पे बेसिकली डोर ओपन हो जाएगा और यहाँ पे यू प्रेस करते हैं और इसके बाद वापस मैं यहाँ पे आया और इसके बाद मैं नीचे जाता हूँ चैनल नंबर टू के ऊपर और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ रोटेट, you know कुछ इस टाइप से। सो यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ एक की फ्रेम, अगेन कुछ फ्रेम आगे जाते हैं और यहाँ पे इसे कर देंगे हम लोग 90, सॉरी माइनस नाइन्टी कर लेते हैं इसको कुछ इस टाइप से। सो यहाँ पे बेसिकली डोर भी ओपन हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, वापस से हम लोग यहाँ पे यू प्रेस करते हैं और यहाँ पे सारी की फ्रेम्स को करेंगे सिलेक्ट और प्रेस करेंगे F nine for easy ease और इसे मैं यहाँ पे ऊपर रख लेता हूँ। अब मैंने क्या किया, इसके बाद मैं यहाँ पे इस सॉलिड को लेकर आ रहा हूँ नीचे, ठीक है, element 3D के नीचे, और यहाँ पे मैं एक वीडियो को और इम्पोर्ट कर रहा हूँ और इस वीडियो को मैं यहाँ पे लेकर आ रहा हूँ कुछ इस टाइप से। देन इसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ फिट। सो राइट क्लिक करेंगे, ट्रांसफॉर्म, फिट टू स्क्रीन।
फिट टू कॉम्प। सो अभी मैं यहाँ पे इसके आइज़ को ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको इसके ऑप्शंस देखने को मिलेंगे अल्फ़ा मैट वाले। सो मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ अल्फ़ा मैट, ठीक है। सो हमें यहाँ पे सिर्फ इतने वाले पार्ट में ये वीडियो देखने को मिलेगी। अगर आपको यहाँ पे अल्फ़ा मैट के ऑप्शंस नहीं मिलते हैं सो आप सिंपली प्रेस करेंगे कीबोर्ड में एफ फोर, अदरवाइज़ यहाँ पे जाएंगे और राइट क्लिक करेंगे कॉलम और आपको यहाँ पे सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे ये वाली वीडियो आपको इसके अंदर यहाँ पे देखने को मिलेगी और आप थोड़ा सा इसको यहाँ पे आगे शिफ्ट कर दें अपनी वीडियो को, दैट्स इट. सो जैसे ही यहाँ पे गेट you know open होगा, सो यहाँ पे इसको हल्का सा यहाँ पे रख दो, दैट्स इट, ठीक है। सो हमें यहाँ पे वीडियो कुछ इस टाइप से you know देखने को मिलेगी। इन द लास्ट आप लोग क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं सम कलर करेक्शन और you know इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं सम ग्रीन। सो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे गया element 3d के अंदर और यहाँ पे जाते हैं इफेक्ट एंड प्रीसेट्स में। मैं यहाँ पे इसे ऑन कर लेता हूँ इफेक्ट एंड प्रीसेट्स को और यहाँ पर जस्ट टाइप करते हैं मैच ग्रेन और इसको अप्लाई कर दो element 3d लेयर के ऊपर। और यहाँ पे मैं इसे जूम करता हूँ। मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि यहाँ पे जो ये ग्रेन है ये मैं अपनी मेन वीडियो से पिक करूँ और यहाँ पे आप लोग इसे कर दो फाइनल आउटपुट और यहाँ पे जाओ सिंपली ट्वीकिंग के अंदर और यहाँ पे आप इसे कर दो you know intensity 0.2, size 0.2। So basically हमें यहाँ पे कुछ you know इस टाइप से यहाँ पे देखने को मिलेगा बिफोर एंड आफ्टर। आप लोग यहाँ पे कलर करेक्शन अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट जो भी हमारे यहाँ पे वीडियो का मेन फंडामेंटल था वो हमने यहाँ पे सीख लिया है, ठीक है। एक बार वीडियो को प्ले कर लेते हैं। सो गाइस कुछ इस टाइप से हमारे यहाँ पे फाइनल आउटपुट रेडी हो चुका है। आप लोग इसे और टाइम देके और अच्छे से इन्हेंस कर सकते हैं, इसके ऊपर और भी अच्छे से कलर करेक्शन कर सकते हैं। सो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। आई होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं वीडियो के रिगार्डिंग आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पर। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।